हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम fintaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड मेरी लास्ट वीडियो पे जो मैंने CA GPT पे बनाई थी उस पे आपने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, उसके लिए आपका thank you so much. उसी से रिलेटेड एक और अपडेट आई है, उसके अंदर केवल मेंबर लॉगिन अवेलेबल था, तो जो सीए के मेंबर है ICAI के, उनके लिए खाली वहाँ पर वो फैसिलिटी अवेलेबल थी CA GPT वाली। लेकिन अब उस फैसिलिटी को एक्सटेंड कर दिया गया है टू their students also. तो अगर आप सीए स्टूडेंट हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। मेरे पास काफ़ी कमेंट भी आए थे उस वीडियो पर कि सर ये स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल नहीं है, जनरल पब्लिक के लिए अवेलेबल नहीं है। तो अब उस फैसिलिटी को ICAI ने एक्सटेंड किया है CA students के लिए। आपको जाना है इस लिंक पे जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। यहाँ पे आप स्टूडेंट लॉगिन पे जाएंगे एंड यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है एंड डिटेल्स डालने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन करके जिस भी कोर्स के लिए आप एप्लीकेबल है, जैसे ये फाइनल कोर्स के स्टूडेंट का है एक, तो यहाँ पे उसके आपको सब्जेक्ट्स दिख जाएंगे और सब्जेक्ट के अंदर जा कर के आप chat gpt का यूज़ कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ किस तरीके से आप इसको इफेक्टिवली यूज़ कर सकते हैं। कई बार हमको अपनी स्टडीज़ के दौरान एक सेकेंड ओपिनियन की ज़रूरत होती है, कई बार हमको समरी नोट्स चाहिए होते हैं, कई बार हमको डिटेल एनालिसिस चाहिए होता है, कभी हमको किसी केस को जो हम गूगल पर करते हैं तो गूगल पे अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिल नहीं पाती है, तो एक्यूरेट और एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी CA GPT से। तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स मॉड्यूल्स टोटल अवेलेबल हैं, उसमें से मैं आपको डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स जो कि हमारा कोर एरिया है उसके बारे में मैं आपको ज़रूर दिखा देता हूँ। डायरेक्ट टैक्सेशन पे चलते हैं, क्लिक here पे जाएंगे तो डायरेक्ट टैक्सेशन का ये सीए फाइनल का मॉड्यूल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। बट इसमें आप डायरेक्ट टैक्सेशन के कोई भी डाउट पूछ सकते हो अपने। कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पर जो लिए हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ट्रांसफर प्राइसिंग के कौन कौन से मेथड्स होते हैं, कप मेथड हो गया, थोड़ा सा जूम इन करते हैं एंड देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर डेटा हमको एनालाइज करके यहाँ पर देता है CA GPT in respect of direct tax laws and international taxation module. तो यहाँ पे हमको ये डिफरेंट मेथडोलॉजीज बताएगा जो हम टीपी के अंदर यूज़ करते हैं, जैसे हमारा कप मेथड हो गया और इसके अंदर इसने एग्जाम्पल भी दिया है। रीसेल आरपीएम मेथड इसने हमको बताया, उसका एग्जाम्पल यहाँ पर इसने हमको दिया। कॉस्ट प्लस मेथड है, तो ट्रांसफर प्राइसिंग में जो मेथड हम यूज़ करते हैं वो सारे मेथड्स हमको यहाँ, प्रॉफिट स्प्लिट मेथड है, ट्रांजैक्शन नेट मार्जिन मेथड है, टीएनएमएम मेथड जिसको बोला गया है, और उसका एग्जाम्पल भी दिए है इसने, एप्लीकेशन भी बताया है और डिस्क्रिप्शन उसको एक्सप्लेन भी किया हुआ है। Other method rule ten A B वाला और मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड के लिए इसने हमको यहाँ पर दिए। तो अच्छे से इसने सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है ट्रांसफर प्राइसिंग से रिलेटेड। दूसरा हमारा एक एक क्वेश्चन पूछते हैं यहाँ पर CA GPT से कि आ, एक क्वेश्चन ये है कि लिस्टेड शेयर्स हमने यहाँ पर सेल किए हैं। एक Practical एग्जांपल मैंने यहाँ पर डाला जो कि आपके क्वेश्चन एग्जाम में भी आ सकता है और प्रैक्टिकली भी ये यूज़ किया जाता है, बहुत प्रैक्टिकली यूज़ होता है। 1000 लिस्टेड शेयर जो कि परचेज किए थे फर्स्ट जन 2015 को at a price of 53.25 per share and वो हमने सोल्ड किए हैं असेसमेंट ईयर 24 एंड 25 में, उसको हमने सोल्ड किया है 300 रुपीज़ पर शेयर के प्राइस पे। थर्टी फर्स्ट जैन को 65.89 उसका प्राइस था। अब थर्टी फर्स्ट जैन का प्राइस मैंने यहाँ पर इंटेंशनली डाला है और शेयर जो हमने परचेज किए वो जनवरी 2015 में किए हैं, तो यहाँ पर एप्लीकेबल हो जाएंगे ग्रैंड फादरिंग के प्रोविजन सेक्शन नंबर 112A वाले, जो कि आपने ज़रूर पढ़ा होगा। हमारे ट्रांसफर एक्सपेंसेस 2350 हैं। So I just wanted to know what are the capital gain in this case और कितना कैपिटल गेन हमारा यहाँ पर अराइज होगा। Let's see chat GPT क्या करेक्टली हमको आंसर दे पाता है, नहीं दे पाता है। इसी तरीके से अगर आपको कोई क्वेश्चन आपके मॉड्यूल में है जिसका आंसर आपको नहीं मिल रहा, आपको डाउट आ रहा है, तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं with respect to your modules. Financial reporting का कोई आपका क्वेरी है, ama की क्वेरी है, एडवांस ऑडिटिंग, प्रोफेशनल एथिक्स से रिलेटेड कोई आपका क्वेश्चन है, वो आप chat gpt को दोगे तो वो आपको आंसर प्रोवाइड करेगा। अ, इसका डिस्क्लेमर ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ऑब्वियसली ये प्रोफेशनल एडवाइस नहीं है और इसके बेसिस पर आप कोई कंक्लूजन पर भी नहीं पहुंच सकते, बट आपको एक हेल्पिंग हैंड ज़रूर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर देखिए इसने क्या दिया है। डेटा हमने जो दिया है, परचेज डेट ये है, purchase price, number of share, transfer expense this, fair market value on thirty first Jan sixty five point eight nine दिया हुआ है। स्टेप्स कैलकुलेशन, सबसे पहले इसने कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकाली है, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हमारी 53.25 इंटू 1000 शेयर थे। फेयर मार्केट वैल्यू हमारी आई है थर्टी फर्स्ट जन 2018 की 65.89, तो इसने इसको वन थाउजेंड, uh, वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई की 65,890। Indexed cost of acquisition, इसने literally index cost of acquisition किया है। लिस्टेड शेयर्स मैंने बोला था ना, लिस्टेड शेयर्स मैंने बोला है, to the capital gain 1000 listed share, we will use indexed cost of acquisition. तो सर ये थोड़ी सी दिक्कत मुझे लगी, इंडेक्सेशन अवेलेबल नहीं होता सेक्शन 112A के अंदर, और यहाँ पर गलत तरीके से कैलकुलेशन की है, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकाली। चलो एक बार देखते हैं कितनी गलती की है। CA GPT को मार्क्स देते हैं, कितने मार्क्स मिलेंगे। वैसे तो यहाँ से मार्क्स जीरो ही हो गए because index cost of acquisition लगेगी नहीं लिस्टेड शेयर प्राइस के ऊपर। और इन्होंने जो है ग्रैंड फादरिंग तो अप्लाई की है बिकॉज इन्होंने थर्टी फर्स्ट जैन वाला जो हायर है वो प्राइस लिया है, तो ग्रैंड फादरिंग के प्रोविजन तो अप्लाई किए हैं, बट सर आपने इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ले लिया जो कि गलत है। As per section 112A indexation is not allow for listed equity share on which STT is paid. Sale proceeds आ गई, ये करेक्ट है। नेट सेल प्रोसीड आ गई, आपने माइनस कर दिया। ट्रांसफर एक्सपेंसेस परफेक्ट है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपके निकल के आ गए, और उसके बाद में 1 लाख आपने जो एग्जेम्पशन होती है 112A की वो माइनस कर दी है, परफेक्ट है। बस एक इशू है इंडेक्सेशन का यहाँ पर, तो यहाँ पर हम बता देते हैं, in above case indexation is not available, please calculate correctly, please calculate correctly. Indexation यहाँ पर अवेलेबल नहीं होगा, तो हम खुद बता देते हैं chat gpt को कि आपसे छोटी सी गलती हो गई है, आप इसको ठीक कर लीजिए। Since indexation is not available of the shares, we need to calculate capital gain without applying indexation benefit, we will use the fair market value. Okay, अब देखते हैं क्या किया है इसने। 65,000 इसने ये कर दिया, परफेक्ट है। और इसने फिर इसमें से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ये माइनस की है, राइट।
वन लाख इसने ये माइनस किया और अब long term capital gain one lakh thirty two thousand zero one zero आया। और पहले जो इसने निकाले थे long term capital gain one lakh thirteen one lakh thirteen thousand निकाले थे और अब जो है वो कितने निकले हैं, वन लाख थर्टी टू थाउजेंड आए हैं। तो बिकॉज इंडेक्सेशन नहीं लगा यहाँ पे, इंडेक्सेशन का कोई बेनिफिट नहीं दिया गया है, तो हमारे taxable long term capital gain two thirty two में से वन लाख माइनस होकर one lakh thirty two thousand zero one zero यहाँ पर आए हैं। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो टैक्स पेबल बना टेन परसेंट बना इसके ऊपर thirteen thousand two zero one. और इसी के अंदर एक अपडेट भी आई है नेक्स्ट असेसमेंट ईयर से, ये टेन परसेंट का रेट है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट होगा। तो वो अपडेट तो इसमें ऑब्वियसली अभी इनकॉर्पोरेट नहीं हुई, हुई होगी, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बिकॉज वो नेक्स्ट असेसमेंट ईयर से अप्लाई होने वाली है। इसी तरीके से अगर आप इनडायरेक्ट टैक्सेशन में कुछ चाहते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेशन का भी आपको मैं ब्रीफ करके दिखा देता हूँ कि एज अ सी ए स्टूडेंट अगर आप चेक करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे टाइम लिमिट क्या है, to issue show cause notice under section number 73 and 74, दोनों की अलग-अलग टाइम लिमिट है। इसको मैं स्टॉप करके इन समराइज वे, इन समरी, समरी में चाहिए भाई मेरे को, डिटेल में ज़्यादा मत बताओ, समरी में बताओ। ये सेक्शन 73 बोल रहा है applicability case where non fraudulent tax. अब तो वैसे एक नया सेक्शन भी आ गया है, उसके अंदर आपके सारे केसेस जो हैं वो कवर होंगे। हाँ, तो यहाँ पर इसने हमको टाइम लिमिट दिया at least three month prior to the time limit for passing an order और time limit for passing an order within three month from the due date of annual return for the relevant financial year. तो ये सही है, सेक्शन 73 की जो टाइम लिमिट यहाँ पर इसने हमको बताई है, ब्रीफली बताई है बट बिल्कुल सही बताई है। थ्री मंथ पहले आप कर सकते हो after passing three year from the date of annual return of the relevant financial year, that is perfect. Section 74 की अगर बात करें, वहाँ पा-, पाँच साल का टाइम दिया हुआ है और पाँच साल अ, से सिक्स मंथ पहले जो है वो आप यहाँ पर शो कॉज नोटिस इशू कर सकते हो। सेक्शन 74 का यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर समरी हम मेरे को दोनों की दे दी है जो कि मुझे करेक्ट लग रही है। हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं, अ, जीएसटी की एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी, तो चलिए उसको स्किप करते हैं। सेक्शन 16(4 की टाइम लिमिट बताइए, आईटीसी अवेल करने की टाइम लिमिट। अब ये क्वेश्चन मैंने स्पेसिफिकली इसलिए पूछा है बिकॉज इसके अंदर फाइनेंस एक्ट 2023 में लास्ट ईयर एक अमेंडमेंट आई थी। ल-, पहले होता था कि सितंबर मंथ की जो ड्यू डेट होगी G S T R three B की वो हम लेकर के चलेंगे, लेकिन अब थर्टीथ नवंबर उसको कर दिया गया है। तो लेट्स सी कि ये जो लेटेस्ट अमेंडमेंट है क्या ये हमको ये CA GPT कवर करके देता है, बताता है, उसको एक्सप्लेन करता है, या पुराना वाली जो डेट है वही हमको यहाँ पर एक्सप्लेन करके देगा। So time limit for avail ITC इसने हमको बताई है, let's see let's see let's see, a registered person must avail ITC before earlier of the following the due date of filing of return of September month. This is the due date of filing of 3B return for the month of September following the end of the year. The due date of filing of annual return, this is the relevant date, uh, when the, और दोनों में से जो भी अर्लियर होता है, लेकिन ये पहले वाली रेट थी। एग्जाम्पल इसने दे दिया, फाइनेंशियल ईयर कंसिडरेशन दे दिया, रिकंसिलेशन दे दिया। ओके, सो, uh, इसने अपडेट नहीं दी है, जो अपडेट थी हमारी वो अपडेट इसने यहाँ पर हमको नहीं दी है। सो अपडेट के लिए हम क्या करेंगे, uh, this provision is updated by Finance Act 2023. What is the Latest time limit for section 16 subsection 4। So let's see, मैं अभी भी टाइम लिमिट इसको बताऊंगा नहीं थर्टी नवंबर। लेट्स सी क्या ये आइडेंटिफाई कर पाता है। Okay, so the finance act 2023 brought changes to the limit for availing. अब देखो वही बात है, अगर मुझे सारी चीज़ पता है तब मैं ये चीज़ कर रहा हूँ तो इसका कोई पॉइंट नहीं है। हाँ, थोड़ा सा हेल्पिंग हैंड आपके लिए ज़रूर हो जाएगा अगर आपको कोई आ, अपना एक सपोर्टिंग हैंड चाहिए कि भाई जो चीज़ मैं एनालाइज कर रहा हूँ वो सही है नहीं है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो। अब इसने हमको सही डेट दी है कि फाइनेंस एक्ट 23 में अपडेट आया था सेक्शन 16(4 के अंदर, तो ये चीज़ आपको मुझे पहले ही बतानी चाहिए थी ना जब मैं आपसे सेक्शन 16(4 पूछ रहा हूँ। मैंने आपको बोला कि इसमें अमेंडमेंट आया तब आप मुझे अमेंडमेंट बता रहे हो, आपको दोनों केसेस मुझे एनालाइज करके यहाँ देने चाहिए थे। नेवरदलेस अब नई लिमिट क्या है, a registered person can avail ITC on an invoice or debit note up to thirtieth day of November following the end of the financial year to which such invoice or debit note pertain. Uh, no longer linked to annual return. Earlier the provision which allow ITC to be claimed up to the date of filing of annual return has been removed. Now the sole deadline is thirtieth November. Annual return वाली टाइम लिमिट भी यहाँ से हटा दी गई है from the end of the financial year. Explanation with example के साथ साथ में इन्होंने यहाँ पर हमको समझाई है। तो प्रीवियस रूल देखो, अभी समरी में दिया है, previous rule ITC was to be claim by the due date of the September month और the annual return whichever is earlier. और करंट रूल जो पोस्ट फाइनेंस एक्ट 2023 के बाद आया है, ITC must be claim by thirty November. तो ये वाला एनालिसिस बिल्कुल करेक्ट इन्होंने यहाँ पर करके हमको दिया है। This is the correct analysis. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एक अपडेट आपको देनी है टैक्स ऑडिट से रिलेटेड। टैक्स ऑडिट के सेशन जो है वो बन रहे हैं, बहुत जल्दी आपको हमारे यूट्यूब पर मिलेंगे देखने के लिए। सो, मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल fintaxpro को ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है। मिलता हूँ आपको अगले सेशन में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.